कहने का मतलब यह हुआ है कि आपका हो सकता है कि समय का समय खराब हो अब सुने हो यह गाई यह बाद सिख्का तोनों का होता हो गेड का भी होता है तेल का भी होता है हम आपको बोलें यह बाद सिख्का कोनों का होता है चित का भी होता है पट का भी होता है गेड का भी होता है, तेल का भी होता है, वक्त उसी का होता है, जो पलट कर उपर आता है, यानि कहने का मतलब क्या, मेरा हो सकता है, अभी मेरा समय खराब चब रहा हो, लेकिन समय अगर खराब चब रहा हो, तो सब दिन समय खराबे नहीं होता है, समय का नियमे आया की चेंज ह जब अच्छा है आप बूरा दिन बीटेगा, तो अच्छा दिन आदे करेगा, इसलिए हमारे समझे, तभी भी आप अपने आपको कमजोर मत समझे, आप जैसा है, बहुत अच्छा है, तभी भी आपकों कमजोर नहीं समझना चाहिए, हमेसा पोजीटिव सोचिए, हम जो भी क शर्वोत कर सकते हैं लेकिन एक बात कमर्ण से हम सा तो प्खोए कर अधे Erg कर घर कमर्ण से हैं तो थोड़ा सा मेरा हाओ बंता है अप Miche एक हम आएंगे अपने inबत Since Mom कि अगर हम अगर पढ़े और सही धंग से अगर अकाउंटिंग का अगर जानकारी है अगर हमारे पास सही धंग से हमको अकाउंट लिखने आता है तो हम दोरोजगार नहीं रह सकते हो जब से GST आया है अब GST GST का नाम सुने हो येगा जब से GST आया है, इंडिया में पहुत अकाउंटेंट का जड़ोद पढ़ा हो, अगर हमें अकाउंटिंग अता आओ, तो कम से कम हम 20,000 उपईया ते जड़ोग का आ सकते हैं, कम से कम 20,000 उपईया फिरुद्गार के नहीं दा सकते हैं, हाँ, अगर हम मेनत अगर करते हैं, अगर आप साइंस लिए माच से पढ़ें, आप आई आई ट्यार के हम आपको पच्छी साल के एंडिक्स्टिये बढ़ा हो, और यह आप बात होता के आए कि लड़का को यार पढ़िया से पढ़ें जो तो कमर्स का पढ़ो, साइंसे पढ़ो, लड़का यही पे गल्दी कर अगर आप साइंस लिए माच से पढ़ें, आप आई आई ट्यार को आपका भैलू हो, पर आइवेट गोले से इंजिनियरें की जिएगा ते देखिए का बहुं साना, तो टुटोएंडी से वारु लगी का बहुं आटा है, वो भी से पुचिएगे तो कहेगा इंजिनियरें है, और याने से पढ़ गया है, चाहे साउट से पढ़ गया है, वो इंजिनियर साब हो, यानि वो ऐसा इंजिनियर पढ़ने से हमारे समय से क्या फाइगा, अगर हम पढ़ें, अगर आपको एक काउंटिंग अगर बढ़ी आ जाता हो, तो हमारे समय से आप बहुत ही बढ़ तो कि खुड़ा सा अपने को फुरस्टेशन महसूस कर रहा है। हम उसके चेरा से देखे हैं। हमारी कोचिक में पड़ा है, आपके परिहार का बहुत युगदान है रवीच कमर्सुएं। रवीच कमर्सुएं। बहुत थारा लड़का है परिहार का। और बहुत तरह लड़का है, अब दिल से यह बात हो रहे हैं, आपका सुरू से ही रवीच कमर्सुएं। आपका स्वयोग रहा है परिहार इलिया से। तो कुछ लड़का को हम देखे हैं कि वह थोड़ा सा उदास्ता। तो हम थोड़ा सा होम ओर की भी कर किया हैं। हम उनको के लिए यही बात बोले के ओ, हम आपको बोले ही आपको भात। वो जीतन नहीं माजी का कह रहा हैं। सोरी तस्वरत माजी का कथन था हो माउंटेन बैन माजी अब फिलिम निकला था हो नावा जो दिन सिदिगी का अभी फिला अभी फिलिम कुछ दिन क्वाले आया था तस्वरत माजी का के असुने तुमाजी के का अग्याय क्या यह गणा दुरसे एग कहा है आग भागवान भरोसे क्यों रहे हिए यह आपा भागवाम हमरे भरों 박लोग का मतलब यह अगर हम ऐस सफल हो तरijn कि मरी में थोड़ा सा डाउट आता है मेरा तो सटर क्या होगा। हम यहीं कहेंगे सबाइगा थोड़ा साइदी जार कर बेटा हाँ थोड़ा सा पोजीटिव रहो असभलता आता है हम भी आज रभीज कमर से जहां पर है हम भी तो लड़का से पढ़ाते हैं हम भी इस्ट्रगल करके हैं वहां तक पहुंचें उपर वाले की दया से मेरा और सार में हैं आपको देखने सुनने में ठीक लगते हैं कामाते हैं तो बीना मेहनत कर नहीं होता हो यानि मेहनत से ही सारा कुछ होता है आदमी को पोजीटिव सोच के मेहनत करना चाहिए अगर हम पोजीटिव कर रहे हैं हम मेहनत कर रहे हैं उपर वाला पर छोड़ दिए जो होग तो अच्छा ही करेगा लेकिन हम सार्थक मेहनत करेगे हमको क्या पता था कि आप लोगा मारे बाद को सुने आईए इसका मतलब हमने रिष्क लिया हो फांच आदवी भी आते तो मैं आप परग्राम कराता ह। दस अजबी भी आते तो मैं यह परग्राम कराता ह। इतना आप लोग आए तभी भी मैं परग्राम करा रहा ह। कहने का मतलब क्या मैंने पोजिटिव सोचा। अगर आप तस ही लड़का मेरे बात को सुनके अगर अपना फ्यूचर अगर सही ड़क्सर दिर्दारित कर ले अगर सही गाइड लग अगर उसको भी जाता है तो हमारे लिए बहुत पलस्पाइट होगा नाम तो जरूर लेग कोड़ा सा उसके मन में हेंडिटेशन है वो लगता है उनके पापा मी कहते ही तू ना पढ़े वाला थे तर हमारे समझ से वह प्रोग आड़ा तो आप जो गर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं पोड़ा सा मेनत कीजिए गर पांच गंडा पढ़ते हैं तस गंडा पुरा हमारे किसमत में नहीं लिखा है हमारे नसीब में नहीं लिखा हूआ यह सब गलत बात है अगर हम पोजिटीब अगर सोचे एक डीम को जेख लीजिए को जेख लीजिए हम ही लोग जैसा बेखती होता है आज हमको कि लानी महसूस होता है कि मैंने उस फिल्ड में क्यो नहीं क मुझे आज महसूस होता हूँ कि मैंने उस मिल्ड में क्यों नहीं किया लेकिन हम अगर मेरा अभी समय चल रहा हो मैं अभी 16 साल का हूँ 17 साल का हूँ मैं मैं टीक आइक्जान देने वाला हूँ मैं अगर इसी समय से सही काइड लांगे चले साही डंग से पढ़े कि जी वे में आई एस ओफिसर बन जाएगे यूजी अमें हम उपीए सी करी काल सकते हो अगर हम सही डंग से मेहनत करें तरह अगर आप बढ़िया से पढ़ रहे हो इंटल में असी परसें पजासी परसें वांग सुला रहे हैं अब इजी वे में हाँ यूपीए सी का सबना देखी और देख लीजिएगा कोई कादा कि हुए सपेसल आज भी थोड़े होते हो अगर कोई डियम साहब है चाह कोई यस्पी साहब है तो कोई यसपेसल उपड़के नहीं हमी लोग के बीच के होते हो आज होगा टीम है मेहनत हम भी मेहनत करें गया हम दियम क्या फोरीं दीपार्टमेंट हमको मिल जाएगा और अल्कुत भी बन जाएगा अगर बढ़िया रहें का जाएगा तक कहने का मतलब या कि कभी भी आदमी को अपना से कम जोट नहीं समझना चाहेगा हो मेहनत कीचेगा पोजितिव सोच रखि एक असफल बेक्टी सफलता का मतलब समझता है वही कहता है कि हम अब एक असफल है आप समझे लीजे क्या जब वह सफल होगा तो वह समझे का कि सबलता है क्या मतलब है सुरू से ही अगर मेरा परिवरिस बढ़िया फेपली में हुआ तो हम गरीब को क्या समझता है और गरीबी क्या होता है जब हम गरीब से धनी बनते हैं तब हमेरे सास होता है कि कैसे कैसे हमने क्या किया था इसलिए अगर संजोग से आपो सबल होते हैं कभी भी जाना टेंश सफली घरक सपलता कैसे आता तब लोग कीसे वात को समझान हुआ तक आपakyकरете सेचेट है